Hello everyone, welcome to Trick Clubs. और आज के इस वीडियो में हम Number System के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट सीखेंगे। सो चलिए वीडियो को बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मेरा ये दिया हुआ है, on dividing a number by fifty six we get twenty nine as remainder, on dividing the same number by eight what will be the remainder. मतलब किसी एक नंबर को फिफ्टी सिक्स से डिवाइड कर रहे हैं तो मेरे पास जो रिमाइंडर क्या बच रहा है, ट्वेंटी नाइन बच रहा है। अगर सेम नंबर को अगर हम डिवाइड करेंगे एट से तो रिमाइंडर क्या बचेगा। तो इसका सबसे इजी ट्रिक होता है, जो पहले वाले का जो रिमाइंडर बचा, क्या बचा यहाँ पे ट्वेंटी नाइन, इसको आप किससे डिवाइड कर दीजिए, एट से, दूसरे नंबर से। तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे एट से हम डिवाइड करेंगे ट्वेंटी नाइन को तो कितना होता है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और यहाँ पे क्या बच गया पाँच, तो आंसर क्या हो जाएगा पाँच। तो आपको हमेशा यही करना है, जो पहले वाले का जो रिमाइंडर बचेगा उसको क्या कीजिए, दूसरे नंबर से डिवाइड कर दीजिए, सेम आंसर आ जाएगा इसका। सेकेंड क्वेश्चन है, if sixty percent of three by five of a number is thirty six the number is, मतलब किसी नंबर का, तो उस नंबर को हम क्या ले लेते हैं, एक्स ले लेते हैं। अब क्या करना है, यहाँ पे सिक्सटी परसेंट करेंगे, sixty percent of three by five यानी तीन बाई पाँच उस नंबर का एक्स किए तो इसका वैल्यू क्या है, छत्तीस है, तो इसका वैल्यू निकालना है। तो हम जानते हैं परसेंट हटेगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे सौ लगेगा और यहाँ पे into three by five x, यहाँ से एक्स का वैल्यू आप कैसे भी निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ जीरो से जीरो कट गया और सिक्स थ्री जा एटीन एक्स, एटीन एक्स और नीचे क्या बचेगा पचास is equal to छत्तीस। अब क्या कीजिए, पचास इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो एटीन एक्स बराबर क्या हो जाएगा छत्तीस इंटू पचास और ये एक्स बराबर क्या हो जाएगा छत्तीस इंटू पचास और इसके डिवाइड में क्या आ जाएगा अट्ठारह आ जाएगा और अट्ठारह दूनी क्या होता है छत्तीस, दो इंटू पचास कीजिएगा तो आंसर क्या हो जाएगा सौ, यानी option B is the right answer. Third question है, how many natural numbers between seventeen and eighty are divisible by six. Question में ये बोल रहा है सत्रह से लेके और अस्सी के बीच में ऐसे कितने नंबर से जो छः के टेबल में आ जाए, सिक्स के टेबल से डिवाइड हो जाए। तो इस क्वेश्चन को मैं दो तरीके से बताऊंगा। सबसे पहला जो तरीका है वो आप क्या कीजिए कि एपी के बेसिस पे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पे सॉल्व करेंगे। तो पहला नंबर क्या होगा, अट्ठारह होगा, सत्रह के बाद अट्ठारह जो छः से डिवाइड होगा, फिर क्या होगा चौबीस, फिर क्या होगा तीस, so on up to last number देखिए तो अठहत्तर डिवाइड होगा अस्सी के पहले छः से। इसको आपको चेक कर लेना पड़ेगा। और हम एपी का फॉर्मूला पढ़े थे, ए एन इक्वल टू क्या होता है, a plus n minus one into d होता है। इसमें ए एन क्या होता है, nth term of A P, a क्या होता है फर्स्ट टर्म किसी एपी का, और एन नंबर ऑफ टर्म्स, और डी क्या होता है कॉमन डिफरेंस। अब देखिए nth term यहाँ पे क्या है अठहत्तर, यहाँ पे लिख दीजिए seventy eight. First term A P का क्या है अट्ठारह plus n minus one into d. D क्या होगा कॉमन डिफरेंस, यानी अट्ठारह चौबीस माइनस अट्ठारह छः, इधर जाके ये माइनस हो जाएगा अट्ठारह, तो कितना हो जाएगा साठ बराबर एन माइनस वन इंटू छः करेंगे, छः इसके डिवाइड में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा एन माइनस वन, और ये माइनस वन इधर आके प्लस वन हो जाएगा, तो एन बराबर क्या हो गया ग्यारह। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका D is the right answer. तो ये तो मेरा फर्स्ट मेथड है और एक शॉर्ट ट्रिक है इसको करने का। ये क्या मेरा बेसिक्स था। और शॉर्ट ट्रिक क्या है कि आप क्या कीजिए सत्रह यहाँ लिख देना है और यहाँ लिख दीजिए अस्सी। इसको कितने से बोला है छः से, इसको भी छः से आप डिवाइड कर दीजिए। छः से डिवाइड कीजिए तो कितना होगा छः दूनी बारह होगा, रिमाइंडर को छोड़ दीजिए क्या है रिमाइंडर, इसको भी डिवाइड कीजिए छः से, तो सिक्स वन जा यहाँ पे क्या होगा सिक्स, और यहाँ पे सिक्स वन जा सिक्स होगा और यहाँ पे दो बचेगा तो बीस हो जाएगा, बीस होगा तो छः तिरी अट्ठारह यानी तेरह हो जाता है। इन दोनों को घटा दीजिए, तेरह माइनस दो कितना होता है ग्यारह, तो इसका आंसर क्या हो गया ग्यारह हो गया। तो ये भी एक ईजी ट्रिक है, इससे भी आप यूज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है find the sum of all the even numbers less than पचहत्तर। पचहत्तर से कम जितने भी इवन numbers है, तो आपको पता है कि इवन numbers क्या होते हैं, जो टू से डिवाइड होते हैं वो क्या होते हैं इवन numbers होते हैं। तो आपको पचहत्तर से कम मतलब ये सब बोल रहा है, इनका सम निकालिए, दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ सो ऑन, और इवन नंबर लास्ट क्या है चौहत्तर तक। आप क्या कीजिए यहाँ पे दो कॉमन ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार plus so on up to क्या हो गया सैंतीस। और आप एक चीज़ फॉर्मूला पढ़े होंगे, sum of first n natural numbers क्या होता है n into n plus one by two होता है। तो ये फॉर्मूला लगा लेंगे यहाँ पे और एक से लेके सैंतीस तक के नंबर का सम निकाल लेना है आपको। तो ये क्या हो जाएगा देखिए n into n plus one, तो एन यहाँ पे क्या है सैंतीस और इंटू क्या करेंगे एन प्लस वन यानी अड़तीस, और पूरे के डिवाइड में क्या है टू, तो यहाँ पे टू कर दिए, टू से टू कटेगा, सैंतीस उन्नीस अड़तीस कीजिएगा तो देखिए आठ सते छप्पन, यहाँ एक ही ऑप्शन आ रहा है, यहाँ छः जिसके लास्ट में, तो यही आंसर आएगा चौदह सौ छः। आप डिवाइड कर लीजिएगा इसको। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है मेरा, in a division problem the divisor is four times the quotient and three times the remainder, if the remainder is four then the dividend is. तो देखिए आप एक चीज़ पढ़े होगे कि डिविडेंड बराबर क्या होता है, divisor into quotient plus remainder, ये फॉर्मूला आप लोग पढ़ते आ रहे हैं। तो इस क्वेश्चन में देखिए मेरा क्लियर दिया हुआ है, रिमाइंडर कितना दिया हुआ है, if the remainder is four, तो हम क्या करते हैं रिमाइंडर की जगह पे चार लिख देना है आपको। और डिवाइजर के बारे में देखिए, डिवाइजर कितना है यहाँ पे देखिए three times the three times the क्या है रिमाइंडर, रिमाइंडर का तीन गुना है। इसका मतलब डिवाइजर अगर रिमाइंडर चार है तो डिवाइजर कितना होना चाहिए बारह।
और इसमें एक चीज़ और लिख रहा है, divisor is four times the quotient. Quotient जो है उसका चार गुना है, इसका मतलब कोसेंट तीन होगा तब तो ये बारह है, तीन चौका बारह, बारह तेईस छत्तीस प्लस चार कीजिएगा तो ये आंसर क्या हो गया चालीस। तो चालीस कौन सा है मेरा, option A is the right answer. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे हमें कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली आपको किसी वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके। So thank you for watching.